Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब लोग? और जी अभी हो रहा है सुबह सुबह का टाइम और बज रहे हैं सुबह के सात और मैं उठी थी पौने सात बजे और फ्रेश वगैरह होके अब मैं आ गई हूँ यहाँ पर किचन में, क्योंकि मुझे लंच प्रिपेयर करना है हस्बैंड के टिफ़िन के लिए। तो पालक पनीर आज बनाने का है प्लान। तो पालक जो है वो रात को ही साफ़ करके मैंने बॉईल करके रख दिया था, तो पालक जो है वो बॉईल किया हुआ रखा है। तो फ़िलहाल अब मैं उसकी ग्रेवी की तैयारी करूँगी। तो ग्रेवी के लिए यहाँ पर जो है मैंने एक प्याज ले ली है बड़ी साइज़ की और वो मैंने कट करके मिक्सी के जार में उसका फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी। और अदरक और लहसुन जो है वो मैं इसमें जो अदरक कूटने वाला होता है इसमें कूट लूँगी, क्योंकि एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाऊँगी। इसमें जो दरदरा सा कुटा रहता है ना, छोटे छोटे पीसेस आते हैं मुंह में, वो काफ़ी अच्छे लगते हैं मुझे। तो बस यहाँ पर प्याज का पेस्ट बना लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया है और कढ़ाई जो है कढ़ाई चढ़ा के और उसमें मैंने जीरे का तड़का लगाया है, जीरा डाला है और उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। पहले उसको थोड़ी सी देर के लिए भूनेंगे जब तक उसकी रॉ स्मेल ख़त्म ना हो जाए। फिर डाल दी है प्याज का पेस्ट और प्याज को थोड़ी सी देर के लिए भून लिया है और उसके बाद अब यहाँ पर मैंने टमाटर का जो पेस्ट है वो डाला है और उसको भी थोड़ी सी देर भून लिया है। भूनने के बाद अब इसमें जाएंगे सारे बेसिक मसाले, हल्दी पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर है, नमक है और थोड़ा सा गरम मसाला। तो ये सारे जो मसाले हैं इनको डालने के बाद इनको अच्छी तरीके से जो है वो भून लेंगे और अच्छे से भूनना है जब तक कि एकदम इसमें मतलब बॉईल जैसा ना आ जाए और ये ऑयल सेपरेट इसमें से ना हो जाए। तो अच्छे से इसको भून लेंगे। इसको भूनने के बाद अब जो पालक है बॉईल किया हुआ रखा था उसका मैंने पेस्ट जो है वो उसी मिक्सी के जार में बना लिया जिसमें प्याज और टमाटर अभी मैंने पीसे थे। तो बस यहाँ पर मैंने पालक जो है पालक पीस के डाल दिया और पालक को बॉईल करने के बाद जो पानी बचता है उसी पानी से जार को अच्छे से वॉश करके और सारा जो पानी है वो मैंने इसमें डाल दिया है। अब थोड़ी सी देर के लिए इसको ना बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे, मतलब जिससे कि ये पालक जो है वो अच्छे से पक जाए, मतलब सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तब तक मैं ले आई थी दूध फ्रिज में से निकाल के। तो एक तो दूध में से मुझे निकालनी है मलाई, क्योंकि इसमें क्रीम यूज़ नहीं करूँगी, जो घर की फ्रेश मलाई है दूध की उसी को ही अच्छे से बीट करके और उसी को एज अ क्रीम जो है एज अ क्रीम यूज़ करूँगी। आप चाहे तो जो अमूल वाली क्रीम होती है ना वो भी यूज़ कर सकते हो। और साथ ही यहाँ पर अब फ्राई पैन में मैंने दूध निकाल लिया है, अभी को दूंगी गर्म करके। तो अभी के लिए मैंने यहाँ पर दूध गर्म होने रख दिया, क्योंकि अब उसका भी टाइम हो जाता है तो उसको भी थोड़ी देर पहले उठाना होता है।
तो बस यहाँ पर दूध गर्म करने के लिए रख दिया है और ये जो मलाई है इसको मैं अच्छे से फेंट रही हूँ और अच्छे से फेंट के एकदम ये स्मूथ हो जाएगी। अब यहाँ पर पालक भी अच्छे से बॉईल इसमें आने लगा था सब्जी में, तो ऊपर से मैंने डाल दिया ये मलाई। तो बड़ा सा अच्छा सा इससे क्रीमी क्रीमी सा टेक्सचर आता है। इसके बाद जो है पनीर के क्यूब्स करके मैंने यहाँ पर अब डाल दूँगी और थोड़ी सी देर के लिए इसको और बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे, मतलब पकने के लिए छोड़ देंगे, जिससे पनीर जो है वो भी फ्लेवर एब्जॉर्ब कर लेगा। तो सब्जी यहाँ पर रेडी है। अब यहाँ पर बस ऊपर से मैं लगाऊंगी एक लहसुन का तड़का। तो ऑयल मैंने गरम कर लिया है इसमें और थोड़ा सा बारीक काट के लहसुन और ये है कश्मीरी लाल मिर्च, तो इसका मैं यहाँ पर ऊपर से जो है वो तड़का लगाऊंगी। इससे क्या है कि कलर बहुत अच्छा आता है और जो ऊपर से लहसुन का जो फ्लेवर आता है ना वो भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो देखिए ये सब्जी जो है मेरी रेडी हो गई है। कितना सुंदर सा मतलब कलर है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे ढाबे वगैरह पे हम सब्जी खाते हैं ना उस टाइप का। कितना अच्छा कलर और टेक्सचर यहाँ पर दिख रहा है। तो बस सब्जी रेडी हो गई थी और आज हस्बैंड को थोड़ा सा लेट जाना था, तो पहले मुझे पता नहीं था, फिर उन्होंने बोला कि आज लेट जाना है क्योंकि आज बसंत पंचमी है, तो बस स्कूल में पूजा ही होनी है, तो इसलिए फिर मैंने अभी मेरे पास टाइम था तो सब्जी ना ठंडी हो जाती। और दूसरा रीज़न ये होता है कि अगर लोहे की कढ़ाई में ज़्यादा देर तक जो सब्जी रहती है ना तो उसमें थोड़ा सा उसका कसैलापन भी आ जाता है और काली काली सी पड़ जाती है। तो मैंने ना कैसरोल में निकाल के रख दी है, तो गर्म भी रहेगी। और इतनी देर में मैंने यहाँ पर आटा जो है वो लगा लिया है, एक तरफ रख दी थी अपने लिए चाय बनने के लिए क्योंकि अभी टाइम था तो मैंने सोचा मैं चाय पी लेती हूँ। तो बस एक गिलास गर्म पानी और चाय यहाँ पर मैं अपने लिए मेरी बन गई है, तो चाय छान लूँगी। तो जब तक अभी दूध पी रहा है तब तक मैं अपना पानी और चाय पी लूँगी और उसके बाद फिर हस्बैंड के लिए जो रोटियाँ हैं टिफ़िन के लिए वो बनाऊँगी। तो जी अब मैंने अपनी चाय पानी यहाँ पर पी ली है और अभी को उठा दिया है और उसके बाद अब मैं वापस आ गई हूँ किचन में अभी के लिए लंच बॉक्स प्रिपेयर करने के लिए। तो उसके लिए मैं बना रही हूँ आज पनीर का पराठा। तो जो है आधी प्याज मैंने बारीक बारीक बिल्कुल चॉप कर ली, उसमें अच्छे से पनीर जो है वो मैश कर लिया है और उसमें ऐड कर दिया है नमक, लाल मिर्च थोड़ी सी और अजवाइन, और बिल्कुल अच्छे से एकदम जो ये स्टफिंग है इसको सॉफ्ट कर लिया जिससे कि पराठे एकदम अच्छे से बन जाएं। उसके बाद एक पराठा मैंने उसके लिए जो है पनीर का यहाँ पर सेक दिया है। तो टिफ़िन लगा रही हूँ, टिफ़िन में रखूँगी एक पराठा और उसके बाद थोड़ी सी केचप रख दूँगी पराठे के साथ खाने के लिए और साथ में रख दूँगी फ्रूट्स में थोड़े से ग्रेप्स और दो टॉफ़ी यहाँ पर रख दूँगी, एक अभी के लिए और एक अभी के फ्रेंड के लिए। तो बस यहाँ पर अभी का लंच बॉक्स भी रेडी हो गया है। तो लंच बॉक्स रेडी करने के बाद अभी को रेडी कर दूँगी।
चलो ना गेट खोलो, मुझे नहीं आता।
आता है, खोलो खोलो।
लग जाती है मुझे।
नहीं खुला।
नहीं खुल रहा, कोई बात नहीं, मैं खोल देती हूँ।
नो।
चलो आओ।
प्रिया।
हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग। और अभी टाइम हो रहा है साढ़े नौ बजे का और हस्बैंड का लंच पैक हो गया है, वो निकल गए हैं अपने ऑफिस के लिए। अभी का लंच पैक हो गया है, अभी को रेडी कर दिया, अभी चला गया है। और इतना सब काम करते करते मुझे तो लग गई थी बड़ी तेज़ी की भूख। मतलब इस टाइम पे ऐसा लगने लगता है कि जस्ट लैक ऑफ एनर्जी की सुबह से लगे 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 इतना टाइम हो जाता है। तो अब मैंने अपने लिए बनाई है ये कोल्ड कॉफ़ी। फ़िलहाल मैं बैठ के कॉफ़ी पीऊँगी और उसके बाद फिर लगूँगी घर के बाकी के कामों में, साफ़ सफाई में, क्योंकि घर की भी कंडीशन इस टाइम पे ऐसी होती है ना कि बस क्या ही पूछो, इतनी ज़्यादा ख़राब होती है, ये समझ में नहीं आता कि कहाँ से काम शुरू किया जाए। जबकि रात में सब समेट के रखो, लेकिन फिर भी सुबह इतना मैस हो जाता है क्योंकि सब जल्दी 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 सुबह निकलते हैं ना, तो सब सामान इधर उधर हो जाता है, तो सब कुछ सेट करना। तो बस फिर मिलती हूँ मैं आपको उसके बाद। तो कॉफ़ी पीने के बाद क्लीनिंग स्टार्ट करने से पहले मैंने सोचा ना मैं मशीन लगा देती हूँ, तो एक तरफ मशीन अपना काम करती रहेगी और दूसरी तरफ फिर मेरा अपना क्लीनिंग का काम चलता रहेगा। तो फटाफट से मैं आ गई थी बाथरूम में, तो एक बाल्टी पानी जो है वो मैंने गर्म भी कर लिया था, मतलब गर्म पानी भर लिया था, तो मिक्स करके जो है मशीन में डाला है। तो गुनगुना सा पानी होता है ना, उससे कपड़े अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। तो फर्स्ट वाला जो राउंड है उसमें मैं डालूँगी वुलन्स, तो उसमें मैंने सेफ वॉश डाल दिया है। सेफ वॉश डाल के और इसमें सारे जो वुलन हैं वो, जो कपड़े हैं वो मैं डाल दूँगी। तो वुलन्स के बाद ही जो ये जो पानी होगा ना, इसमें मैं बेडशीट वगैरह जो गर्म वाली हैं और ब्लैंकेट का कवर है वो सब डाल दूँगी, थोड़ा सा सर्फ ऐड करके। तो बस मशीन स्टार्ट करके और उसके बाद अब मैं आ गई हूँ यहाँ पर बेडरूम में। तो सबसे पहले क्लीनिंग का जो काम है वो बेडरूम से ही स्टार्ट करूँगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मैश होता है ना वो यहीं पर होता है। तो यहाँ पर सफाई होने के बाद एक सेटिस्फेक्शन सा आता है कि हाँ एक बहुत बड़ा काम जो है वो निपट गया है। तो फटाफट से पहले मैंने कर्टन वगैरह सही करे, क्योंकि इसके बेड के पीछे ना आज अभी ने रिमोट गिरा दिया था। तो पहले तो बहुत ढूंढा सुबह कि रिमोट कहाँ गया कहाँ गया, और फिर उसके बाद फिर उसे याद आया कि मैंने बेड के पीछे मुझसे गिर गया था, तो वो मैंने निकाला। तो ये सब ऐसे ही हो गए थे। और देखिए बेड पे इतनी सारी छोटे-छोटे टॉयज़ के टुकड़े वगैरह मिलते हैं ना, वो सब समेटना इतना ज़्यादा काम हो जाता है सुबह सुबह तो कि बस समझ ही नहीं आता कैसे निपटेंगे ये सारे काम। लगे लगे इतना टाइम हो जाता है, लेकिन काम निपटने का नाम ही नहीं लेते हैं। इसके बाद फिर अच्छे से बेडशीट जो है वो मैंने झाड़ दी।
झाड़ने के बाद कुशन और पिलो वगैरह अच्छे से लगा दिए हैं। उसके बाद ये ब्लैंकेट है, ब्लैंकेट को भी अच्छे से झाड़ के और यहाँ पर मैं इस तरीके से फैला दूँगी। और फिर उसके बाद मैं कर दूँगी यहाँ पर बेड के हेड की डस्टिंग। वैसे बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था क्योंकि डेली सी डस्टिंग होती रहती है, पर फिर भी ये रहता है ना कि कुछ भी हल्का फुल्का रहता है तो उसको अच्छे से डस्टिंग करते रहो तो साफ़ बना रहता है। तो डस्टिंग करने के बाद फिर पोछा लगाने के बाद मैं चली गई थी नहाने के लिए, क्योंकि झाड़ू तो सुबह ही लग जाती है। नहा के आज मैंने ये येलो कलर का जो सूट है ये पहना है। आज बसंत पंचमी है तो आप सभी को बसंत पंचमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माँ सरस्वती आप सभी पर अपनी कृपा बनाए रखें। तो बस ये येलो वाला मैंने इसीलिए बसंत पंचमी की वजह से पहन लिया। और दूसरा एक रीज़न ये भी है कि यहीं पड़ोस में जो हैं एक उनके यहाँ ना आज कथा है, तो वहाँ भी मुझे थोड़ी सी देर के लिए जाना है। तो फिर मैंने अपना फटाफट से जो है यहाँ पर स्किन केयर कंप्लीट कर लिया है, मॉइस्चराइज़र लगा लिया है, लिप बाम लगा लिया है और ये मैं लगा रही हूँ हेयर सीरम, क्योंकि आज मैंने जल्दी की वजह से कंडीशनर नहीं लगाया था, तो बहुत थोड़ा सा सीरम लेके जो है वो मैंने अच्छे से बालों की लेंथ पे लगा लिया है। और यहाँ पर उसके बाद मैं अपना हेयर कॉम तो नहीं करूँगी, गीले बालों में मैं कभी भी कॉम वगैरह नहीं करती हूँ कि बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं फिर उस टाइम पे। बस आगे आगे बाल जो है ना वो मैंने सेट कर लिया, क्योंकि जो बेबी हेयर होते हैं अगर उन्हें ना साथ के साथ सेट नहीं करो तो बाद में बहुत ज़्यादा ना बहुत अजीब से हो जाते हैं उड़े उड़े से। तो बस वो आगे वाले बाल मैंने थोड़ा सा ना कॉम करके और अब बस अपनी लिपस्टिक लगा ली। तो यहाँ पर मैं हो गई थी रेडी। इसके बाद अब मैं चली जाऊँगी अपने घर की पूजा करने के बाद वहाँ कथा में। तो जब तक मैं कथा में पहुँची तब तक ऑलमोस्ट कथा हो चुकी थी। तो बस मैं प्रसाद लेके जो है वो फटाफट से आ गई थी। तो 10-15 मिनट जो है वो वहाँ लगे। उसके बाद आके फटाफट से मैंने करा ब्रेकफास्ट और अब मैं आ गई हूँ कपड़े सुखाने के लिए छत पे। तो जो बेडशीट और ब्लैंकेट कवर वगैरह धुल गए थे वो तो मैंने डाल दिए वहाँ पर, जो तार बंधे हुए हैं तो वो वाली जगह तो पूरी उन्हीं से घिर गई थी। पिलो कवर, बेडशीट था, ब्लैंकेट कवर था। और फिर यहाँ पर ये फोल्डिंग पे अब मैं बाकी के कपड़े सुखाऊंगी और बस इसके बाद मैं करूँगी एडिटिंग और वीडियो रेडी करूँगी, जिससे कि आपको वीडियो टाइम पे मिल जाए। तो अपनी इस छोटी सी वीडियो का यहीं पे करूँगी मैं एंड। आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो किसी भी वजह से तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.